नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Kundan और स्वागत करता हूं आपका हमारे इस YouTube channel updates with Kundan में। दोस्तों, जैसा कि पता है S B I P O prelims का रिजल्ट आउट हो चुका है और ये मेरा score card है sbi po का। बीस इक्कीस सत्ताईस नवंबर को एग्ज़ाम हुआ था, जिसमें कि मेरा ट्वेंटी वन नवंबर को एग्ज़ाम था। एंड फ्रेंड्स, ये मेरा score card है, देख सकते हैं। मेरा नाम है यहाँ पे Kundan Kumar and O B C category से फॉर्म फिल किए थे। एंड ये score card है। मेरा मार्क्स है fifty three point two five. Total attempt की बात करें तो मैंने सिक्सटी अटेम्प्ट ही किया था एंड मार्क्स आए फिफ्टी थ्री पॉइंट टू फाइव। तो मेरे अटेम्प्ट कम ही थे फ्रेंड्स, क्योंकि एक्चुअली मेरे साथ कंप्यूटर का भी प्रॉब्लम हो गया था, कंप्यूटर ख़राब दे दिया गया था मुझे और मुझे थोड़ा सा टाइम लास्ट में एक्स्ट्रा मिला, दो से तीन मिनट, लेकिन लास्ट में वो हल्ला करने लगते हैं तो रीजनिंग, रीजनिंग सेक्शन में मेरा अटेम्प्ट भी कम रह गया, जिस कारण से, क्योंकि सबका हो गया था और सब हल्ला कर रहे थे, मैं अकेला दे रहा था, तो जिस कारण से नर्वसनेस में अटेम्प्ट भी कम हुआ मेरा। एक्चुअली ओबीसी का अगर देखा जाए कट ऑफ तो sixty one point two five है और मैंने अटेम्प्ट सिक्सटी किए है ओनली, मतलब कट ऑफ से भी कम अटेम्प्ट किए थे। तो चलिए, होता रहता है। ई डब्ल्यू एस का sixty two point seven five है कट ऑफ और जनरल का सिक्सटी थ्री गया है कट ऑफ, एस सी का fifty four point seven five and S T का forty nine point two five. And यहाँ पर लिख दिया है sorry you have not been shortlisted for the mains examination. तो चलिए, जिनका भी हो गया उनको बहुत बहुत बधाई है, कॉन्ग्रेचुलेसन। बताइएगा आप अपना रिजल्ट आपका हुआ है या नहीं हुआ है कमेंट सेक्शन में। और I think दो जनवरी को मेंस का एग्ज़ाम है उनको, सेकेंड जैन में, आज से दो से दो, दो वीक के बाद, यानी कि लगभग फिफ्टीन डेज़ के बाद उनका मेंस का एग्ज़ाम है, जिनका भी क्लियर हुआ है। All the best. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहें अपना।